नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल स्टड़ी वाइन्स ओफिशल पर तो आज की इस वीडियो में हम भारत में पाई जाने वाली सभी परकार की मिट्टियों को कवर करेंगे पहले हम भारत में पाई जाने वाली सभी परकार की मिट्टियों को डिटेल में पढ़ेंगे और लास्ट में इससे रिलेटिड जो भी प्रिविएस एयर के क्वेस्चन पूछे गए हैं उन्हें कवर करेंगे तो हो सकता है ये वीडियो थोड़ी लंबी बने पर आप पेशन्स के साथ वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखना क्योंकि अगर आप यहाँ पर अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वीडियो के खतम होने के बाद आपको इसका फाइदा जरूर देखने को मिलेगा और मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ कि अगर आप वीडियो को पूरा एंट तक देखते हैं और लास्ट में प्रिवियस एर के कोईशन सोल्व करते हैं तो आपका इस टोपिक से कोईशन गलत नहीं होगा और आपको इस वीडियो से बाहर कोईशन देखने को नहीं मिलेगा तो चलिए बिना देरी किये हुए वीडियो को शुरू करते हैं तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं मिट्टी जिसे मिर्दा कहा जाता है इसकी डेफिनेशन क्या है तो मिर्दा भूमी पर पाई जाने वाली दानेदार परत है जिसका निर्मान मूल रूप से चटानों के विखंडित होने उनमें वनस्प पतिवा जीवों के सडने गलने तथा जलवायू की किरिया से निर्मित अमलिय पदार्थों से लाखों वर्षों की प्रकिया के बाद मिर्दा का निर्मान होता है जो आप प्रित्वी के धरातल पर देखते हैं दानेदार परत वही मिर्दा कहलाती है और इसका निर्मान को मिःदा विध्यान कहते हैं यह imporate है हिंदी में तो असानी है किसे मिःदा विजण कहते हैं पर कई बाज ये English में पूछ लिया जयता है तो मिट्टि के अधियन का विग्यान को English में धिलरोजी कहते हैं याद अखियेगा क्या कहते हैं पैडोलोजी तो इसे आप कैसे याद रख पाएंगे देखिए इसके शुरुवात कैसे हो रही है अगर आप पहले तीन वर्ड देखें तो PED पेड़ तो आपको पता है पेड़ पोधे कहां पर होते हैं तो मिट्टी में होते हैं तो पैडोलो इसने भारत में पाई जाने वाली सभी प्रकार की मिट्टियों को आठ वर्गों में विभाजित किया है तो यह सभी आठ वर्गों को हम अभी डिटेल में पढ़ेंगे सबसे पहले हम देख लेते हैं कि यह कौन-कौन से वर्ग हैं तो सबसे पहले हैं कि भारत में जलोड मि मिट्टी, चोथी है लेट्राइड मिट्टी, पांचवी है परवतिय मिट्टी, छठी दलदली मिट्टी, सात्वी मरुस्थलिय मिट्टी और आठवी लवनिय मिट्टी तो ये आठ परकार की मिट्टियां भारत में पाई जाती हैं तो उसके आगे है कि भारत में सबसे ज़्यादा छेत्रफल पर पाई जाने वाली मिट्टियां चार परकार की हैं वैसे तो पूरे भारत में 8 परकार की मिट्टियां हैं पर ये 4 परकार की मिट्टियां जो हैं ये भारत में आधे से ज़्यादा चेत्रफल पर पाई जाती हैं और नहीं से exam में question बनते हैं तो इन्हें हम detail में पढ़ेंगे, बाकी हम 8 परकार की मिट्टियों को पढ़ेंगे, पर इन 4 को detail में पढ़ेंगे, तो यह जो है जलोड मिट्टी, यह भारत में सबसे ज़्यादा पाई जाती है, दूसरे नमबर पर है लाल मिट्टी, मलब जलोड मिट्टी के बाद सबसे और काली मिट्टी के बाद लेट्राइड मिट्टी पाई जाती है, तो यह इनका करम है, सबसे ज़्यादा जलोड मिट्टी पाई जाती है, फिर लाल मिट्टी, फिर काली, फिर लेट्राइड मिट्टी, तो उसके बाद है कि भारत की सभी मिट्टियों में मुखेता तीन त तत्यों की कमि होती है तो भारत में पाय जाने वाली लगभग सभी मिट्ट्यों में ये तीन तत्यों की कमि होती है कौन-कौन से है nitrogen, Phosphorus और humus ये तीनों की कमि होती है तो nitrogen Phosphorus तो आपने सुना होगा यह humus क्या है तो पदार्थ निर्मित होता है उसे हुमस कहते हैं अभी हमने मिर्दा की definition देखी उसमें हमने देखा न कि मिर्दा का निर्मान कैसे होता है तो चटानों के टोटने फूटने और साथ हमने देखा था कि जो जीव जंतू हैं और पेड़ पोध हैं उनके गलने सड़ने के बाद जो सबसे पहले हम देखते हैं जलोड मिट्टी भारत में सबसे ज्यादा पाई जाती है जलोड मिट्टी मतलब कि यह भारत के सबसे ज्यादा चित्रफल को कवर करती है जलोड मिट्टी को ही दोमट मिट्टी और कछारी मिट्टी भी कहते हैं याद रखेगा कि दोमट मिट्ट और कछारी मिट्टी जलोड मिट्टी को ही कहते हैं तो जलोड मिट्टी होती क्या है जलोड मिट्टी नदियों द्वारा पहाडी छेत्रों से लाकर मैदानी छेत्रों में बिशा दी जाती है मैं आपको एक्जामपल से समझाता हूं कि जो बड़े बड़े पहाड परवत होते तो नदिया क्या करती हैं, पहाडों से छोटे-चोटे कंकर, वहां के अवसाद, मिट्टी, कच्छरे को लाकर नीचे मैदानी भागों में जमा कर देती हैं उसी को जलोर, मिट्टी कहते हैं, अगर आप जलोर को तोड़ेंगे उसका संधी विच्छित करेंगे, तो वो क्या हो होगा जल प्लस और जली मैटानी भागों में औरहा दी जाती है उसी को जलोड मिट्टी kitty कहते हैं ठीक है इसे अग असाँनी सर्मज़ घया है जलोल मिट्टी भारत में पाई जाने वाली सरवाधीक उपजाओं मिट्टी है यह कौन सी है यह जलो जलोड मिट्टी है यह कौन कौन से छित्रफल को कवर किरती है तो भारत में संपून उत्री मैदान और साथी साथ तर्टिय मैदान को यह कवर करती है और इसमें क्या परचूरता होती है मलब इसमें अधिकता क्या देखने को मिलती है तो चूना तथा पोटाशियम इसमें परचूर मात्रा में पाया जाता है याद आखेगा चूना तथा पोटाशियम और इसमें कमी किसकी होती है तो मैंने आपको शुरुवाद में ही बताया था कि भारत में लगवग सभी मिट्टियों में नाइट्रोजन फासफोरस और हुमस की कमी होती है त और साथे साथ गेहूं, मक्का, तिलहन, आलू की खेते भी इसमें की जाती है तो आगे हम देखते हैं कि जलोड मिट्टी दो परकार की होती है तो अभी हमने जलोड मिट्टी के बारे में समझा तो ये जो जलोड मिट्टी होती है ये दो परकार की होती है बहुत ही इंपोर पुरानी जलोड मिट्टी होती है उसे बांगर कहते हैं और खादर जो नई जलोड मिट्टी होती है उसे खादर कहते हैं तो इसे आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि जो पुरानी चीज़ें होती है उसे भंगार कहते है ना भंगार तो उसी से आप रिलेट करेंगे बांगर तो इसे पुरानी जलोड मिट्टी कहते हैं तो बांगर और खादर क्या होता है ये मैं आपको एक और example से समझाता हूँ ताकि आपको और clear हो जाए तो जो ये आप map देख रहे हैं ये है बिहार का map आपको पता है कि बिहार में हर साल बाड आती है बाड क्यों आती है क्योंकि नेपाल द्वारा उपर से पानी छोड़ दिया जाता है जिस करण ये जो आप एरिया देख रहे हैं dark green ये हर साल बाड से प्रभावित रहता है तो हर साल बाड से प्रभावित रहता है तो यहां पर क्या होता है हर साल नदियों द्वारा मिट्टी लाकर बिचाई जा रही ह तो इसे नई जलोड मिट्टी कहेंगे और बाकी का ये एरिया जो आप देख रहे हैं ये पैरेट ग्रीन ये एरिया हर साल बार से प्रभावित नहीं रहता कई कई बार क्या होता है 5-7 सालों बाद कि भारत की नदियां भी उफान पर है यहां पर भी पानी पूरा लबा लब भड़ा हुआ है और उपर से नेपाल भी पानी छोड़ देता है तो जिस करण क्या होता है कि ये पूरा का पूरा उत्तर बिहार बार से प्रभावित हो जात यह हर साल बाड से प्रभावित हो रहा है हर साल यहां पर नदियों द्वारा मिट्टी बिछाई जा रही है जिसे हम कहेंगे नई जलोड मिट्टी तो इसे हम कहेंगे खादर तो आशा करता हूँ आपको एक्जामपल से किलियर होगा होगा कि जो हर साल एरिया बाड से प्रभ मिट्टी तो काली मिट्टी का निर्मान बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से होता है यहाद रखेगा very important कि जो काली मिट्टी है इसका निर्मान बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से होता है तो बेसाल्ट चट्टाने क्या होती है यह मैं आपको बताता तो लाखों साल पहले क्या हुआ जो ये प्राय दीपिय भारत है मतलब कि दक्षिन भारत है यहां पर इस रीजन में जौला मुखी का विसफोट हुआ तो जो उसका लावा है यह पूरा इस एरिया में फैल गया जहां पर आप देखते हैं काली मिट्टी पाई जाती है इस एर चट्टाने बनी अब यही विसाल चट्टाने जब तूटती फूटती है तो उन्हीं से काली मिट्टी का निर्मान होता है तो जोला मुखी की विसफोट से विसाल चट्टाने बनी और उन्हीं विसाल चट्टानों के तूटने फूटने से काली मिट्टी का निर्मान हुआ इसलिए मैंने यहां पर बता आपको कि विसाल चटानों के तूटने फूटने से काली मिट्टी का निर्मान हुआ है यह important है तो काली मिट्टी को रेगूर मिट्टी कपास की मिट्टी और लावा मिट्टी भी कहते हैं तो लावा मिट्टी इसे क्यों कहते हैं क्योंकि इसका न तो कई बार एक्जाम में पूछा गया है कि काली मिट्टी का रंग काला क्यों होता है क्योंकि इसमें उपस्चित होता है Titaniferous Magnetide तो इससे आप याद कैसे करेंगे इसमें वर्ड है ना Magnetide तो आपने देखा होगा Magnet को Magnet Black Color का होता है ना आपने करन इसका रंग काला होता है यह तो ट्रिक है उसके बाद हम देखते हैं कि काली मिट्टी किस किस शेत्र में फैली हुई है तो यह है मध्यपदेश, गुजरात, महराष्टर, उत्री करनाटक में फैली हुई है और प्रायदीपिय भारत में काली मिट्टी सबसे ज़्यादा पाई जाती है तो यह प्रायदीपिय भारत है ना इसमें सबसे ज़्यादा कौन से मिट्टी पाई जाती है तो काली मिट्टी पाई जाती है अगर हम बात केरें कि काली मिट्टी का सबसे ज़्यादा विस्तार कहां देखने को मिलता है तो ये महराश्टर में देखने को मिलता है याद रखेगा कि काली मिट्टी का सबसे ज़्यादा विस्तार महराश्टर में देखने को मिलता है और काली मिट्टी में कपास की खेती के लिए बहुत ही उप्यूगत होती है मतलब कि कपास की खेती काली मिट्टी में ही की जाती है तो आगे हम देखते हैं कि काली मिट्टी को जूते हुए खेत की मिट्टी भी कहते हैं। यह काली मिट्टी है जिसमें क्या हुआ दरारें पड़ गई हैं। तो याद रखेगा कि फैरिक ओक्साइड की उपस्तिती के कारण ही मिट्टी का रंग लाल होता है। तो उसी परकार फैरिक ओक्साइड जिस मिट्टी में होगा उस मिट्टी का रंग लाल हो जाएगा इस मिट्टी में लोहा और सिलिका की अधिकता होती है तो याद रखेगा कि इसमें अधिकता किसकी होती है तो लोहा और सिलिका की अधिकता होती है और यह है मिट्टी भारत म तमिल नाडू, आंदरपदेश, नागालेंड, महराश्र, करनाटक के कुछ भागों में पाई जाती है पर आपको ये सभी राजी याद नहीं रखने आपको याद क्या रखना है कि तमिल नाडू और आंदरपदेश में देखने को मिलता है इस एरिया में तो उसके बाद हम देखते हैं कि यह मिट्टी बाजरे की खेती के लिए काफी उप्युक्त मानी जाती है तो जो लाल मिट्टी होती है इसमें बाजरे की खेती के लिए ये काफी उप्युक्त मानी जाती है और जब लाल मिट्टी जल को सोख लेती है यानि कि जल योजित अवस्था में होती है तब यह पीली दिखाई पड़ती है आपने पीली मिट्टी के बारे में भी सुनाओगा तो यही लाल मिट्टी जब इसमें यह जल को पूरी तरह सोख लेती है जल योजित अवस्था में ह होती है तो यह पीली दिखाई पड़ती है लाल मिट्टी तो लाल मिट्टी के बाद अब हम देखते हैं लेटराइट मिट्टी तो यह मिट्टी उस छेत्र में पाए जाती है जहां पर 200 cm से अधिक वर्षा हो और साथी साथ अत्यदिक गर्मी पड़े मतलब कि जहां पर अत्य और अलुमीनियम की मातरा भरपूर होती है अगर इसमें लो अक्साइड होता है तो इस मिट्टी का रंग भी लाल होता है क्योंकि जिस मिट्टी में लो अक्साइड होगा उस मिट्टी का रंग लाल होगा तो यह मिट्टी भी लाल रंग की होती है लेटराइट मिट्टी त तो अत्यदिक वर्षा होने के कारण क्या होता है, जो मिट्टी के उपर पोशक ततो होते हैं, वो पानी में घुल कर बह जाते हैं, तो जिस कारण ये मिट्टी अत्यदिक उपजाओ नहीं होती, क्योंकि इसके जो पोशक ततो हैं, वो जल में घुल कर बह जाते हैं, इसी को न मिलती है तो आपको यह सबी याद नहीं रखने, बस आपको यह याद रखना है कि जो पक्षमि घाट है यहाँपैर और साथ ही साथ जो इसका सबसे ज्यादा विस्तार है वो की आरल में देखने को मिलता है मतलब कि के रम में लेट्राइड मिट्टी पाई जाती है, लेटराइड मिट्टी, तो इसके बाद है कि लेटराइड मिट्टी का उपयोग, इट बनाने के लिए किया जाता है, काफी important है, exam में कई बार पूछा गया है, कि इट बनाने के लिए कौन से मिट्टी उपयोगत होती है, तो यह है लेटराइड मिट्टी, इसे तो और आप अ मात्रा जादा हो उसे लवन्य मिट्टी कहते हैं जब मिट्टी की परकृती शारी होती है और उसमें नमक की मात्रा बढ़ जाती है तो उसे लवन्य मिट्टी कहते हैं और साथी साथ लवन्य मिट्टी को रह कलर और उसर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है मतलब कि भारत के अलग-अलग राज्यों में ये लवनिय मिट्टी पाई जाती है तो वहाँ पर उसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है तो रह, कलर और उसर इसी मिट्टी के नाम है और भारत में इस मिट्टी का सबसे जादा विस्तार गुजरात के कश के रन में देखने को मिलता है तो आ बोर असान है, पर्वतिय मिटी, तो जो पर्वतों पर पाए जाए, तो इस परकार की मिर्दा का विस्तार पर्वतों पर देखने को मिलता है। जैसा कि आप image में देख रहे हैं, तो पूरा जो उत्तर भारत में हिमाले है ना फैला हुआ, वहाँ पर इस मिट्टी का विस्तार देखने को मिलता है, तो जैसा कि जम्मू कश्मीर, लदाक, हिमाचल परदेश, उत्राखन, सिक्किम और नाचल परदेश, यहाँ पर इस मिट् पर ही सेवों की खेती की जाती है, तो हमने छे परकार की मिट्टियों के बारे में पढ़ लिया, अब बच्ची दो परकार की मिट्टियां इन्हें भी देख लेते हैं, तो सबसे पहले है मरुस्थल्य मिट्टी, इस परकार की मृद्दा में नमी की कमी होती है, और इसका व भारत में मुखेता, राजस्थान, गुजराद, दक्षिन पंजाब और दक्षिन हर्याना में देखने को मिलता है, तो मुखेता जो मरुस्थलिय मिट्टी है, इसका विस्तार राजस्थान के एरिया में देखने को मिलता है, और मरुस्थलिय भूमी होने के कारण यहां पर ख केते हैं दल्दली मिट्टी दल्दली मिट्टी का विकास अत्यादिक वर्षा और वनस्पतियों के सड़ने के कारण होता है वनस्पतियां यानि कि पीड़ पोधों के सड़ने के कारण उसी के साथ अत्यादिक वर्षा हो जाए जिस कारण कीचर सा हो जाता है उसी को दल्दली मिट्टी कहते हैं और दलदली मिट्टी में हुमस की मातरा अधिक होती है मैंने आपको शुरुवात में बताया था कि भारत की अधिकतर मिट्टियों में नाट्रोजन फासफोरस और हुमस की कमी होती है पर दलदली मिट्टी में हुमस की मातरा अधिक होती है क्यों होती है क्य मुखेता केरल, उत्राखंड और पक्षिम बंगाल के कुछ शेत्रों में देखने को मिलता है तो यहाँ पर हमने पूरी आठ परकार की मिट्टियों के बारे में पढ़ लिया अब कुछ हम महत्वपूरण तत्य देख ले तो लाश्ट में हम कुछ महत्वपूरण तत्य देख लेते हैं क्योंकि यह भी exam में पुछे जाते हैं उसके बाद हम previous year question देखेंगे तो जो आप यह image में देख रहे हैं, यह है pH scale इससे हम किसी भी वस्तू का pH मान यानि कि ये पता लगाते हैं कि वो वस्तू अमलिय है या शारिय है अगर किसी वस्तू का pH साथ होगा तो वो उदासीन होगी यानि कि नहीं अमलिय होगी और नहीं शारिय अगर उसका pH 7 से बढ़ेगा आगे प्लस में होगा 8 हो 9 हो pH तो वो 6 प्रकृतिकी होगी अगर उसका pH 7 से कम हो तो वो अमलिय प्रकृतिकी होगी तो मैंने आपको pH scale क्यों बताया क्योंकि जो मुखेता फसलों को उगाने के लिए भूमी का pH होना चाहिए वो लगभग 6 और 7 के मध्य होना चाहिए मतलब कि उधासीन होना चाहिए ना तो अमलिय हो ना चारी हो पर अगर मिट्टी अमलिय हो या चारी हो तो उसकी अमलियता और चारीता को कम कैसे किया जाएगा यह मैं आपको बताता हूँ क्योंकि यही एक्जाम में पूछा जाता है तो अगर मिट्टी अमलिय हो पहले आप देख रहे हैं अमलिय मिट्टी अगर मिट्टी अमलिय हो तो मिट्टी की अमलियता को कम करने के लिए चूने का उपयोग किया जाता है और दूसरा है चार्य मिट्टी, अगर मिट्टी चार्य हो तो उसे चार्यता को कम करने के लिए जिपसम का उपयोग किया जाता है, दोनों याद रखेगा, अगर अमलिय मिट्टी हो तो उसमें चूने का उपयोग किया जाता है, अमलियता को कम करने के लिए, अगर चार्य अब previous year question देखते हैं कि हमारे कितने question सही होते हैं तो सबसे पहला question है कि भारतिय क्रिशी अनुसंधान परिशद के अनुसार भारत में कितने परकार की मिटियां पाई जाती हैं तो भारत में कितने परकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? तो आठ परकार की मिट्टियां भारत में पाई जाती हैं. दूसरा प्रशन है कि भारत की सरवाधिक उपजाव मिट्टी कौन सी है? तो आप बताएए कि भारत की सबसे उपजाव मिट्टी कौन सी है? तो ये है जल पर किया है तो यह है जलोड मिट्टी यहीं मिट्टी सबसे ज़्यादा उपजाओ है और यहीं मिट्टी भारत के सबसे ज़्यादा छेतरफल में पाई जाती है तो यादक कियेगा अगला प्रशन है कि नवीन जलोड मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है नवीन यानि की नई जलोड मिट्टी तो नई जलोड मिट्टी को कहते हैं खादर बांगर किसे कहते हैं भंगार से हम रिलेट करेंगे पुरानी मिट्टी को तो जो नई है उसे हम कहेंगे खादर अगला प्रशन है कि पुरानी जलोड मिट्टी को अन्य किसे नाम से जाना जाता है तो पु पहले सबसे ज़्यादा भारत में कौन से मिट्टी पाई जाती है फिर उससे कम उससे कम तो सबसे ज़्यादा कौन से पाई जाती है वो तो है जलोड इसमें जलोड कौन से है तो A और B दोरों में जलोड तो जलोड के बाद कौन से पाई जाती है तो वह लाल मिट्टी तो यह यह है option B, सबसे ज़्यादा जलोड मिट्टी, उसे कम लाल, उसे कम काली, उसे कम लेट्राइड, यह है शेत्रफल की अधार पर भारत की मिट्टियों का सही अवरोगी करम, option B. तो अगला प्रेशन है कि कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है, तो यह SST में question पूछा गया है, और भी कई एक्जामों में यह question पूछा गया है, important है, बताइए कपास की खेती के लिए कौन से सर्वोत्तम मिट्टी है, तो यह है काली मिट्टी, काली मिट्टी म में और गुजराद में मतलब कि इन में से सभी तो यहां पर काली मिट्टी का विस्तार पाई जाता है अगर यह पूछ ले जाता कि सबसे ज्यादा कहां पर पाई जाता है तो वह होता महराश्ट तो महराश्ट में सबसे ज्यादा काली मिट्टी का विस्तार है पर गुजराद मद्यपदेश और महाराज तीनों में काली मिट्टी पाई जाती है उसके बाद अगला प्रशन है कि भारत में निमा लिखित मिर्दाओं में कौन सी बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित होई है तो बेसाल्ट चटानेों से कौन सी मिर्दा बनी थी मैंने आपको बताया था कि जो आला मुखी से लावा निकला वो ठंडा होकर बेसाल्ट चटाने बनी और उन्हीं के टूट फूट से काली मिट्टी बनी थी तो काली मिर्दा इसका सही जवाब होगा ये बेसाल्ट चटानों से बनी है उसके बाद अगला परशन है कि रेगूर मिट्टी का दूसरा नाम है तो रेगूर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है तो काली मिट्टी काली मिट्टी को ही रेगूर मिट्टी के नाम से जानते हैं ये हमने पढ़ा था अगला प्रशन है कि मिट्टी की अमलियता को कम करने के लिए उसमें क्या मिला जाता है तो अमलियता को कम करना हो तो उसमें क्या मिला जाएगा तो उसमें चूना मिला जाएगा अगर यही पूछा होता कि शारियता को कम करना है तो उसमें क्या मिला जाता तो उसमें जिप्सम मिला जाता. पूशाप हमें क्या है कि अमलिता कम करने के लिए तो अमलिता कम करने के लिए चूना मिला जाता है. Last question है इस वीडियो का कि निमा लिखित मेंसे कौन से मिट्टी एटों के लिए उप्योगत मानी जाती है. तो इसे के पीछे ना इट, तो इट से ही इटों का निर्मान होता है, मतलब कि लेटों का निर्मान होता है, तो आज की वीडियो यहीं पर खतम होती है, कैसी लगी ये वीडियो? कॉमेंट सेक्षन में जरूरू बताना, धन्यवाद.